तीन दिन सिर्फ दो ग्राम चून गरम पानी के साथ रात को सोते समय और पूरी जिंदगी आपको सुगर की बिमारी, कॉलोस्टोल, पेट के रोग और दिल से जुड़ी बिमारिया नहीं होंगी दोस्तो आज की इस वीडियो में हम आपको एक ऐसे नुस्खे को बनाने की विदी और बना कर दिखाएंगे जिसका प्रियोग करके आप अपने सरीर की हर बिमारी से बचे रह सकते हैं दोस्तो आपने इस नुस्खे का सेवन सिर्फ तीन दिन करना है एक महीने के अंदर और यदि आप ऐसा करेंगे तब आपके पूरे सरीर की सफाई हो जाएगी और आपको कभी भी इस सुगर की बिमारी का सामना नहीं करना पड़ेगा और नहीं आपको कभी बैड कलोस्टूल बढ़ने की प्रेशानी होगी ना आपके हार्ट में कभी ब्लोकेस होगी और दोस्तो यदि कोई ब्लोकेस है तो वो भी खुल जाएगी और नहीं आपको कभी हार्ट टेक आएगा और आपके पेट से जुड़े रोग भी बिलकुल स सकती भी बढ़ जाएगी क्योंकि आज की इस वीडियो में जो नुस्का हम आपको बताने वाले हैं वो आपके पूरे सरीर की गंदगी को बाहर निकाल देगा यहां तक कि आतों और पेट के सफाई के साथ साथ लीवर और किड़नी की भी सफाई कर देगा और आपको इन सभी रहे के रोगों से बचा देगा तो चलिए दोस्तों जानते हैं कि इस नुस्खे के लिए सामगरी क्या क्या है पहली सामगरी आपने जो लेनी है वो लेनी है दोस्तों काला दाना काले दाने को क्रिसन बीज के नाम से भी जानते हैं जैसे कि यह आप इस वीडियो में देख यह लेना है आपको 30 ग्राम, दूसरी सामगरी है सनाई, वो भी लेनी है आपको 30 ग्राम, और तीसरी सामगरी आपने इसमें लेनी है काला नमक, काला नमक लेना है आपने 10 ग्राम, अब जानते हैं इस नुस्खे को बनाने की विदी, दोस्तों आपने काले दान को अच्छी तर इनों को लेकर आपस में अच्छी त्रहें से मिला लेना है और दोस्तों ये है आपका नुस्खा आपके पूरे सरीर की सफाई करने वाला दोस्तों यह चून कबज को मिटा देगा एसिडिटी को खतम कर देगा पेट के सभी रोगों का इलाज है यह चून यकृत पलिहा सूल और गरभासे के रोगों में भी दिया जाता है और दोस्तों इनके इलावा भी यह चून उन सभी को भी देशकते हैं जिनको अपने पेट के सफाई करने की जरूद होती है या जिस भी रोग में पहले पेट की सफाई करनी होती है उसमें भी इस चून को देशकते हैं और दो धिरे धिरे इसकी मातरा को बढ़ा सकते हैं, पांच ग्राम तक ले सकते हैं, क्योंकि यह आपके पेट के सारे मल को बाहर निकाल देगा, और दोस्तो इसको लेने से आपको पतला दस्त भी नहीं आएगा, बंदे हुए दस्त के रूप में आपका पूरा सरीर साफ हो जाएगा और दोस्तो इसके सेवन की मातरा दो गराम से लेकर पांच गराम तक हैं, और आपने तीन दिन रात को सोते समय इस चोन को हलके गुनगुने पानी के साथ लेना हैं, और आप सुबे देखेंगे, एक या दो दस से ही आपके पूरा सरीर साफ हो जाएगा, पहले से आप थोड पेट में हलका सा दर्द हो सकता है, क्योंकि यह चोन आतों में जमा हुआ मल को खुर्चता है, और ऐसी दसा में थोड़ी सी सोफ मुह में रखकर आप चूर सकते हैं, उससे आपको अराम मिलेगा, और दोस्तो यदि आप इस चोन का प्रियोग करके अपने सरीर की पूर्ण स प्रियोगों का सामना नहीं करना पड़ेगा, और दोस्तो सिर्फ दो कराम आपको लेना है, तो दोस्तो देर किस बात की है, आप भी इस नुस्खे को आज ही अपने घर पर बनाएं, और इस नुस्खे का प्रियोग करें, और अपने सरीर को बिलकुल सवस्त बना दें, तो दोस्तो यह थी हमारी वडियो, अगर आपको हमारी वडियो अच्छी लगे, तो प्लीज लाइक और शेयर जरूर कीजिए, इसके साथ में आप हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए, और सब्सक्राइबर बटन के साथ जो बेल का इकोन है उसको भी दबा दीजिए, त एनिए, वाजू नव structural में ठन्य वड्श्तों ग्रूर कीजिएmostाब झाल के बबग्शिदत भी अर्वश्तों